नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। स्वास्थ्य विभाग के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा कि देश में 60,490 लोग स्वस्थ हो चुके हैं। रिकवरी रेट दिन प्रतिदिन सुधर रहा है। उन्होंने बताया कि मृत्यु दर 15 अप्रैल के 3.3% से घटकर 2.87% हो गई है, जो कि विश्व में सबसे कम है। यह आंकड़ा हमारे लिए पॉजिटिव है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आईसीएमआर की ओर से बताया गया कि जांच में तेजी हुई है। प्रतिदिन 1,10,000 नमूने का परीक्षण किया जा रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत में तैयार होने वाली दवा हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के ट्रायल पर रोक लगा दी है, लेकिन आईसीएमआर ने साफ किया कि इसका इलाज में इस्तेमाल जारी रहेगा क्योंकि कोई अहम दुष्प्रभाव सामने नहीं आए हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड इन दिनों भीषण गर्मी का प्रकोप झेल रहा है। राजधानी रांची समेत कई जिलों में तापमान 40 डिग्री के पार है, जबकि पलामू प्रमंडल का तापमान 45 डिग्री तक चला गया है। मौसम विभाग ने हीट अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि बुजुर्ग, बच्चे और महिलाएं बिना काम के घरों से नहीं निकले। यदि जरूरत पड़े तो घर से निकलने पर सिर जरूर ढके। नौकरी चली गई उन्हें बेरोजगारी भत्ता दे केंद्र, मंत्री उरांव। वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर उरांव ने कहा कि केंद्र सरकार कर्ज देकर अपना पल्ला झाड़ रही है। केंद्र सरकार को चाहिए कि लॉकडाउन के दौरान जिनकी नौकरी चली गई है उन्हें बेरोजगारी भत्ता दे। ऐसा होने से जिनकी नौकरी खत्म हो गई है उन्हें तत्काल राहत मिलेगी। उन्होंने कहा, झारखंड सरकार से डाटा लेकर ऐसे लोगों को बेरोजगारी भत्ता देने का काम करे। झारखंड में आज 30 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो गुमला से 6, पश्चिमी सिंहभूम से 4, पूर्वी सिंहभूम से 3, धनबाद से 3, गढ़वा से 3, हजारीबाग से 3, कोडरमा से 2, खूंटी से 2, पलामू से 1, लोहरदगा से 1 हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 408 से बढ़कर 438 हो गई, जबकि 175 लोग स्वस्थ हुए और 5 की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या 1,50,793 है, जबकि 64,277 लोग स्वस्थ हुए और 4,344 की मृत्यु हो गई। चतरा में गर्मी के कारण चमगादड़ तोड़ रहे दम। चतरा जिला में भीषण गर्मी का असर पशु और पक्षियों पर दिखाई देने लगा है। चतरा के सुभाष चौक स्थित मध्य विद्यालय व उसके आसपास के वृक्षों पर रहने वाले चमगादड़ दम तोड़ रहे हैं। हम आपको बता दें कि मध्य विद्यालय में क्वारंटीन सेंटर बनाया गया है, इसमें Pravasi majdur को रखा गया है। ऐसे में चमगादड़ के मरने से स्कूल परिसर के अंदर दुर्गंध फैल रही है और बीमारी होने का डर भी खतरा सता रहा है। झारखंड विधानसभा में राजेंद्र सिंह को दी गई श्रद्धांजलि। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, पूर्व मंत्री व बेरमो विधायक राजेंद्र प्रसाद सिंह के निधन पर झारखंड विधानसभा सचिवालय में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए शोक सभा का आयोजन किया गया। विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने शोक संवेद में कहा कि राजेंद्र बाबू विधानसभा के न केवल मेरे साथी थे बल्कि बड़े भाई के समान थे। अध्यक्ष के शोक संदेश पढ़े जाने के उपरांत 2 मिनट का मौन धारण कर उनके आत्मा के शांति के लिए प्रार्थना की गई।
मैट्रिक इंटर कॉपी जांच के लिए नोडल पदाधिकारी होंगे नियुक्त। मैट्रिक व इंटर कॉपी की जांच 28 मई से शुरू होना है। ऐसे में जैक ने जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखा है और मूल्यांकन केंद्रों पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराने के लिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को नोडल पदाधिकारी नियुक्त करने को कहा है। उन्होंने कहा कि डीईओ अपने कनीय पदाधिकारी को नोडल पदाधिकारी प्रतिनियुक्त करेंगे, जो केंद्र पर निगरानी कर जैक को रिपोर्ट देंगे। निजी स्कूल फीस माफी का मुद्दा संसद। लॉकडाउन के दौरान निजी स्कूल द्वारा फीस मांगे जाने के मामले में सांसद संजय सेठी ने मुख्यमंत्री Hemant Soren को पत्र लिखा है। उन्होंने पत्र के माध्यम से कहा कि निजी विद्यालयों द्वारा अभिभावकों पर फीस जमा करने का दबाव बनाया जा रहा है। लॉकडाउन के कारण विद्यालय दो माह से बंद है। ऐसे में इसके बावजूद भी अभिभावक को फीस जमा कराने को कहा जा रहा है। ऐसे में फीस मांगना उचित नहीं है। हजारीबाग बनासो क्वारंटाइन सेंटर में सामाजिक दीदी किचन। हजारीबाग जिले के बनासो क्वारंटाइन सेंटर में रह रहे लोगों को दीदी किचन से खाना खिलाया गया। बनासो सेंटर में 22 लोग हैं जो सभी दीदी किचन का खाना एक साथ खाते हैं, जिनकी जांच अपर समाहर्ता दिलीप तिर्की ने की और रिपोर्ट डीसी डॉक्टर भुवनेश प्रताप सिंह को दिया। रसोइयों के लिए केंद्र से मानदेय की मांग। झारखंड सरकार मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने गर्मी छुट्टी में रसोइयों को मानदेय देने का आग्रह केंद्र से किया है। राज्य ने गर्मी छुट्टी के दौरान सभी अस्सी हजार रसोइयों का मानदेय देने का आग्रह किया है। केंद्र सरकार ने इस वर्ष गर्मी की छुट्टी में भी स्कूली बच्चों को मध्याह्न भोजन देने का निर्देश दिया है, परंतु स्कूलों में खाना बनाने वाले रसोइया के मानदेय को लेकर कोई दिशा निर्देश नहीं दिया है, जिसे लेकर झारखंड राज्य ने प्रस्ताव तैयार किया है। मुख्यमंत्री ने कहा, मैंने एक अभिभावक खो दिया। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बेरमो विधायक राजेंद्र सिंह के पार्थिव शरीर पर पुष्प अर्पित करते हुए कहा कि राजेंद्र सिंह जी मेरे अभिभावक थे, उनकी छाया में मैं बड़ा हुआ हूं, सदैव उनका मार्गदर्शन मुझे प्राप्त होता रहा। उनका चले जाना गहरा दुख दे गया। मुख्यमंत्री ने उन्हें श्रद्धांजलि दी और उनके परिवार के लोगों के साथ मुलाकात भी किया। पलामू जिला से मिला पॉजिटिव प्रवासी मजदूर। पलामू से मिला संक्रमित मरीज प्रवासी मजदूर है। वह दिल्ली हरियाणा बॉर्डर से पलामू आया था। मरीज में कोई भी लक्षण संक्रमण का नहीं था। उपायुक्त शंतनु अग्रहरी ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा, पलामू वासियों को घबराने की जरूरत नहीं है। उधर बीते दिन छतरपुर में हाईवा की चपेट में आने से एक महिला की मौत भी हो गई है। ग्रामीणों ने गुस्सा में सड़क जाम कर सरकारी सहायता देने की मांग किया। एचईसी की जमीन पर बने स्कूलों के खिलाफ कार्रवाई। एचईसी की परिसर में अवैध तरीके से बने स्कूलों की सूची तैयार की गई है। इस सूची में ऐसे स्कूल हैं जो बिना एनओसी के भवन निर्माण कर स्कूल चला रहे हैं। सभी अवैध स्कूलों के खिलाफ पीपीई एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। यह प्रक्रिया लॉकडाउन के बाद शुरू किया जाएगा।
वकीलों को मिला पाँच पाँच हजार की सहायता राशि। लॉकडाउन के कारण हाई कोर्ट सहित राज्य की अधीनस्थ न्यायालयों में नियमित काम ठप होने के कारण झारखंड एडवोकेट वेलफेयर फंड ने जरूरतमंद अधिवक्ताओं को आर्थिक सहायता देने संबंधी गाइडलाइन जारी किया है, जिसके तहत सभी जरूरतमंद वकीलों को पाँच पाँच हज़ार रुपये की आर्थिक मदद दी जानी है। एसोसिएशन की ओर से अब तक 225 अधिवक्ताओं को पाँच पाँच हज़ार रुपये की आर्थिक मदद उनके बैंक खाता में ट्रांसफर की गई है। विधानसभा उपचुनाव टलने की संभावना। संक्रमण की वजह से बरहेट विधानसभा के लिए उपचुनाव का भी टलना लगभग तय है। हम आपको बता दें कि मुख्यमंत्री Hemant Soren ने इसी साल जनवरी में बरहेट सीट से इस्तीफा सौंपा था। सूत्रों के अनुसार विधानसभा सीट पर 180 दिन के अंदर चुनाव कराना जरूरी है, जो लॉकडाउन के कारण चुनाव संभव नहीं लग रहा है। रामगढ़ पोना पर्वत धाम स्थित जगन्नाथ मंदिर क्षतिग्रस्त। रजरप्पा थाना क्षेत्र के पोना पर्वत धाम स्थित जगन्नाथ मंदिर को असामाजिक तत्वों ने कई जगह तोड़फोड़ कर क्षतिग्रस्त कर दिया। मंदिर के त्रिशूल को भी तोड़ने का प्रयास किया गया है। पुलिस ने पांच युवकों को हिरासत में ले लिया है। पुलिस इंस्पेक्टर श्री मुर्मू ने कहा कि एसपी के दिशा निर्देश पर पांच लोगों को हिरासत में लिया गया, दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। उधर बीते दिन रामगढ़ रेलवे ट्रैक पर विवाहित महिला का शव भी मिला है। झारखंड विधानसभा के कार्य संचालन के लिए तेईस समिति का गठन। झारखंड विधानसभा के कार्य संचालन के लिए तेईस समितियों का गठन किया गया। विधानसभा की प्रक्रिया और कार्य संचालन के नियमों के अधीन प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए वर्ष 2020-21 के लिए इन तेईस समितियों का गठन विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने किया। विधानसभा की नियमित समिति, विशेषाधिकार समिति और याचिका समिति के सभापति अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो रहेंगे। हिंद पीढ़ी कंटेनमेंट जोन से मुक्त। हिंद पीढ़ी में प्रशासन द्वारा सर्वे और स्क्रीनिंग का कार्य बड़े पैमाने पर करने के बाद जिला प्रशासन ने हिंद पीढ़ी के लेक रोड, पुरानी रांची, निजामनगर, नूरनगर व छोटा तालाब के इलाके को सील हटाने का निर्णय लिया है। सदर एसडीओ ने हिंद पीढ़ी के लोगों के साथ कंट्रोल रूम में बैठकर निर्णय लिया कि मरीज नहीं मिलने के कारण क्षेत्र को कंटेनमेंट जोन से बाहर कर दिया जाएगा। राज्य में मंगलवार को कुल 2250 सैंपल की हुई जांच। धीरे धीरे जांच प्रक्रिया में तेजी की जा रही है। सरकारी लैब में कुल 2012 और निजी लैब में दो सौ अड़तीस सैंपल की जांच हुई। राज्य में अब तक कुल साठ हज़ार नौ सौ इक्यावन सैंपल लिए गए, जिसमें से तिरपन हज़ार छः सौ उनसठ की जांच हो चुकी है। अभी भी राज्य में बहत्तर सौ निन्यानवे जांच लंबित हैं। रोड टैक्स माफ करने का आग्रह सांसद। लॉकडाउन अवधि का रोड टैक्स माफ करने को लेकर सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी ने राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren से आग्रह किया है। उन्होंने मुख्यमंत्री को अवगत कराया कि वाहन मालिक एक ओर ऋण भुगतान कर रहे हैं तो दूसरी ओर रोड टैक्स भुगतान के दोहरे दायित्व के कारण मानसिक तनाव में है, जो कि राज्य सरकार द्वारा राहत दिया जाना अति आवश्यक है।
गैस की बुकिंग होगी अब व्हाट्सएप के जरिए। भारत पेट्रोलियम ने ग्राहकों की सुविधा के लिए देश भर में व्हाट्सएप के जरिए रसोई गैस बुकिंग करने की सेवा शुरू करने की घोषणा की है। ग्राहक को अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के द्वारा one eight double zero two two four three four four पर बुकिंग करना होगा। इसके बाद एक लिंक प्राप्त होगा जिसके माध्यम से गैस का भुगतान किया जा सकेगा। झारखंड में पांचवा मृत मरीज जो सिकंदरी दुर्घटना में घायल हुआ था का रिपोर्ट पॉजिटिव आने से रिम्स के डॉक्टर, नर्स व कर्मचारियों में हड़कंप है। हम आपको बता दें कि रिम्स इमरजेंसी में इलाज के दौरान मजदूर की मौत होने से डॉक्टर को यह भय है कि कहीं वे भी संक्रमित तो नहीं हो गए हैं। केंद्र से दस दस हजार देने की मांग करेगी कांग्रेस। कांग्रेस पार्टी केंद्र सरकार से हर जरूरतमंद परिवारों को आर्थिक मदद के लिए दस दस हजार रुपये देने की मांग करेगी। झारखंड समेत पूरे देश में 28 मई को दिन 11 बजे से 2 बजे तक सोशल मीडिया पर ऑनलाइन कैंपेन चलाया जाएगा। कहा गया है कि लॉकडाउन के दौरान मजदूर, किसान, कर्मचारी के सामने संकट उत्पन्न हो गई है, ऐसे में मदद पहुंचने की जरूरत है। अमिताभ बच्चन का गाना Guinness book of world record में दर्ज। अमिताभ बच्चन का गाना महामारी के दौरान सकारात्मक फैलाने के मकसद से तैयार वीडियो सॉन्ग्स गुजर जाएगा Guinness book of world record में सम्मिलित होने जा रहा है। रक्षा मंत्री ने की सेना प्रमुख संग बैठक, चीन ने युद्ध की तैयारी तेजी की। भारत और चीन के बीच लद्दाख में 20 दिनों से गतिरोध जारी है। ऐसे में रक्षा मंत्री जगन्नाथ सिंह ने सेना के शीर्ष अधिकारियों से बैठक की। दूसरी ओर चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने सेना को युद्ध की तैयारी तेज करने का आदेश दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.